अब हम देखेंगे type two hypersensitivity. Type two hypersensitivity में सबको पहले आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें एंटीबॉडीज मीडिएटेड रिएक्शन होने वाली है, यानी कि एंटीबॉडीज मेनली आईजीजी और IgM directed against tissue and cell surface antigens. जो हमारे बॉडी में सेल सरफेस पे एंटीजन्स प्रेजेंट है या बाहर से आएंगे जो एंटीजन्स, उनके अगेंस्ट एंटीबॉडी रिलीज हो, ठीक है। अब इन एंटीबॉडी के रिलीज से, इन एंटीजन और एंटीबॉडी के इंटरेक्शन से हमें फाइनली सेल में ये तीन चीज़ें होती हुई दिखेंगी। क्या होगा जब एंटीबॉडी का एंटीजन से इंटरेक्शन होगा? There is a cellular destruction. अगर कोई एक्सटर्नल एंटीजन आया जैसे कि वायरस, बैक्टीरिया, तो हमारी बॉडी में क्या होगा? सेलुलर डिस्ट्रक्शन, वो एंटीजन का डिस्ट्रक्शन हो जाएगा, इन्फ्लेमेशन होगा एंड सेलुलर डिसफंक्शन होगा, ठीक है। सेलुलर डिस्ट्रक्शन एंड डिसफंक्शन दोनों अलग चीज़ है, ठीक है। तो हम ये तीनों स्टेप्स को समझेंगे और वो तीनों स्टेप्स के एग्जाम्पल्स भी देखेंगे कि इस स्टेप्स में ये जो सेलुलर डिस्ट्रक्शन ये कौन-कौन सी डिजीज में होता है, इन्फ्लेमेशन कौन सी डिजीज में हमें देखने को मिलता है, सेलुलर डिसफंक्शन हमें कौन सी डिजीज में देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखिए एंटीबॉडी एंटीजन इंटरेक्शन से सेलुलर डिस्ट्रक्शन होगा। कैसे होगा? इन सेल्फ, अ, जो एक्सटर्नल एंटीजन्स होंगे उनका डिस्ट्रक्शन। अ, सबसे पहले इन एंटीजन्स के ऊपर ओपोनाइजेशन होगा। ओपोनाइजेशन कौन करते हैं? C three B and I G G. I G G antibody क्या करेंगे? इन सेल के सरफेस, इन, अ, एंटीजन्स के ऊपर एक लेयर बना देंगे, इसको हम बोलते हैं ओपोनाइजेशन। इसकी वजह से क्या होगा, जो न्यूट्रोफिल्स होते हैं, मैक्रोफेजेस होते हैं, वो अट्रैक्ट होंगे इन एंटीजन की तरफ और वो उन्हें फेगोसाइटोसिस कर देंगे। तो हमें क्या देखने को मिलेगा? सेल is ओपोनाइज, जिसकी वजह से हमें क्या एक्टिवेशन होते हुए दिखेगा? फेगोसाइटोसिस। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम जो हमने गाइस पढ़ा था ना, हमने ये कॉम्प्लीमेंट सिस्टम देखा था बॉडी में। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एक्टिवेट कब होता है? जब कोई भी bacteria, gram negative bacteria specially आ गया तो उसके डिस्ट्रक्शन के लिए ये कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एक्टिवेट होता है। तो हमें यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा और फिर क्या होगा? एनके के सेल्स किलिंग। एनके सेल्स किलिंग किस वजह से, आ, किस मैकेनिज्म के थ्रू होती है? एडीसीसी, यानी कि antibody dependent cell mediated cytotoxicity. हमने गाइस ऑलरेडी समझा था antibody dependent cells mediated cytotoxicity में कि NK cells with the help of IgG antibody किस तरीके से एंटीजन का डिस्ट्रक्शन कर देते हैं। सो, ये तीन चीज़ें हमें देखेगी कब? जब, आ, सेल के ऊपर ऑपोनाइजेशन हो जाएगा और इसको हम सेलुलर डिस्ट्रक्शन बोलेंगे, ठीक है। अब ये कौन सी डिजीजेस में हो सकता है? ये डिजीज में हो सकता है, इसके एग्जाम्पल क्या क्या है? Auto immune haemolytic anaemia, immune thrombocytopenia, Haemolytic disease of newborn and transfusion reaction. ठीक है, अब देखिए ऑटो इम्यून हीमोलाइटिक अनीमिया में क्या हो रहा है। जिस तरीके से मैंने आपको बताया ना, यहाँ पे एंटीजन का डिस्ट्रक्शन होता है, यहाँ क्या हो रहा है, जो आरबीसीज है उनका डिस्ट्रक्शन हो रहा है, हीमोलाइसिस हो रहा है। अभी क्यों हो रहा है? बेसिकली इसमें हम ड्रग इंड्यूस फॉर्म की वजह से भी हम हीमोलाइटिक अनीमिया देखते हैं। ड्रग इंड्यूस हीमोलाइटिक कैसे हो सकता है? देखिए मैंने किसी पेशेंट में देखा कि वो मेथाइल डोपा और पेनिसिलिन ड्रग लेता है। अब ये जो ड्रग्स है वो उसकी आरबीसी से बाइंड कर जाती है। ये ड्रग आरबीसी से बाइंड नहीं करना चाहिए, बट इस पेशेंट के केस में क्या हो रहा है, ये ड्रग्स आरबीसी से बाइंड कर जाती है, तो क्या होगा, ऑटो इम्यून हीमोलाइटिक एनीमिया देखने को मिलेगा, क्योंकि आरबीसी का डिस्ट्रक्शन हो जाएगा इसी मेथड के थ्रू। ओके, और कहाँ देखने को मिलेगा auto immune haemolytic anaemia? Due to mycoplasma pneumonia, इसका अटैक होता है तो आरबीसी इंड्यूस एंटीबॉडीज फॉर्म होगी। So this mycoplasma pneumonia induces RBCs antibodies, जिसकी वजह से आरबीसी का डिस्ट्रक्शन हो जाएगा। तो ये है ऑटो इम्यून हीमोलाइटिक एनीमिया। आपको ये डिजीज का नाम याद रखना है, ये किसका एग्जाम्पल है, सेलुलर डिस्ट्रक्शन का। जब हम डिटेल में जब हीमोलाइटिक एनीमिया देखेंगे तब हम इसको समझेंगे। तो हमें जब सिर्फ हमें यहाँ पे इनके एग्जाम्पल्स को याद रखना है, डिटेल हम जब सिस्टमिक पैथोलॉजी देखेंगे उसमें हम सेपरेटली इसको देखेंगे। इम्यून थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, इसमें प्लेटलेट का काउंट डिक्रीज हो जाएगा। हीमोलाइटिक डिजीज ऑफ न्यूबॉर्न, इससे आप बहुत ही अच्छे से जानते हैं, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटलिस, आप जानते हैं ना आर एच एंटीजन की इनकॉम्पेटेबिलिटी होती है, तो उसकी वजह से डिस्ट्रक्शन होता है आरबीसीज का, हमें ये देखने को मिलेगा। ट्रांसफ्यूजन रिएक्शंस, अगर हम ब्लड का ट्रांसफ्यूजन करते हैं, लाइक किसी के बॉडी में बी ब्लड ग्रुप है और हम उसे ए ग्रुप का अगर ब्लड ग्रुप दे दिया हमने, ए एंटीजन वाला, तो क्या होगा, मिसमैच हो गया ना। तो ट्रांसफ्यूजन रिएक्शन के कारण भी हमें ये आरबीसी का डिस्ट्रक्शन देखने को मिलता है और हमें उस कंडीशन में भी सेलुलर डिस्ट्रक्शन देखने को मिलेगा। ठीक है, ओके। और क्या होता है, देखिए हमने सेलुलर डिस्ट्रक्शन समझ लिया, अब हम देखेंगे इन्फ्लेमेशन। इन्फ्लेमेशन कैसे होता है, एंटीबॉडी एंटीजन के इंटरेक्शन से। Guys, binding of antibodies to the cell surfaces leads to the activation of the complement system and FC receptor mediated inflammation. देखिए कॉम्प्लीमेंट सिस्टम का मैंने आपको जस्ट यहाँ पे भी बता दिया था। एफसी रिसेप्टर मीडिएटेड इन्फ्लेमेशन भी वही चीज़ है कि जो एफसी रिसेप्टर होता है वो किससे बाइंड करता है, वो आपके macrophages, natural killing cells, neutrophils, उनसे ये बाउंड कर जाता है। जब भी एंटीजन डिटेक्ट होता है तो वो F A B receptor, F A B जो कि एंटीजन को डिटेक्ट करता है, उसके थ्रू एंटीजन से बाउंड होता है एंटीबॉडी और एंटीजन का डिस्ट्रक्शन हो जाता है। तो इस कंडीशन में हमें इन्फ्लेमेशन देखने को मिलता है। इसके एग्जाम्पल्स में मैंने क्या क्या मेंशन करा, गुड प्रेशर सिंड्रोम। अभी गुड प्रेशर सिंड्रोम में हमें क्या देखने को मिलता है, जो आपका कोलेजन होता है ना, टाइप फोर कोलेजन, ये कहाँ प्रेजेंट है, ये जो हमारी बेसमेंट मेम्ब्रेन है ना उसके नीचे प्रेजेंट है। तो बिलो the basement membrane हमें टाइप फोर कोलेजन जो प्रेजेंट है उसका डिस्ट्रक्शन हो जाता है। क्यों होता है? क्योंकि there is a formation of antibodies against type four collagen इस सिंड्रोम में। तो जैसे अगर देखिए, अगर मैं टाइप फोर कोलेजन जो है लंग्स में डैमेज कर दूँ तो क्या हो जाएगा, पल्मोनरी हिमरेज हो जाएगा।
बेसमेंट मेम्ब्रेन के नीचे कोलेजन जो रहेगा ये डिस्ट्रक्शन होगा, तो वहाँ पे उतनी लाइक स्ट्रॉन्गनेस नहीं रहेगी और पल्मोनरी हिमरेज हो जाएगा, वहाँ से ब्लड लीकिंग होगा। नेफ्राइटिस में भी हमें किडनी डिसऑर्डर भी दिख सकता है इसी सिंड्रोम में, ठीक है। अब हम नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं रूमेटिक फीवर। रूमेटिक फीवर में आप बहुत ही अच्छे से जानते हैं कि हमारा हार्ट इसमें मेनली अफेक्ट होता है। हार्ट के जो कार्डियक मसल्स है वो जनरली अफेक्ट होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि there is a production of antibodies against streptococcus which cross reacts with the cardiac monocytes. Streptococcus bacteria ने अगर हमारी बॉडी में इन्फेक्शन कॉज करा तो हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज बनेगी इस बैक्टीरिया के अगेंस्ट। बट ये क्या होता है ना, ये बैक्टीरिया रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के थ्रू हार्ट तक पहुंच जाता है। अब हार्ट की मसल्स पे भी एंटीबॉडीज इस बैक्टीरिया के लिए आई, बट उन एंटीबॉडीज ने जो कार्डियक मोनोसाइट्स है उनको भी डिस्ट्रक्शन करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। जो कार्डियक वहाँ पे मोनोसाइट प्रेजेंट है वो कार्डियक मसल्स का डिस्ट्रक्शन स्टार्ट कर देंगे, जिसकी वजह से हमें रोमेटिक फीवर दिखेगा। ओके, नेक्स्ट एग्जांपल है हाइपर एक्यूट ट्रांसप्लांट रिजेक्शन। दो तरीके से ट्रांसप्लांट रिजेक्शन होते हैं बॉडी में, एक एक्यूट और hyper acute. Acute transplant rejection यानी कि हमें कुछ मिनट बाद दिखे, जैसे हमने जैसे हार्ट ट्रांसप्लांटेशन करा किसी पेशेंट में तो हमें दस पंद्रह मिनट बाद पता चलेगा या एक दो दिन बाद कि यार ट्रांसप्लांट रिजेक्शन हो गया। हाइपर एक्यूट ट्रांसप्लांट ट्रांसप्लांट रिजेक्शन बहुत ही मिनट्स में पता चल जाएगा, जैसे कि हमने ट्रांसप्लांटेशन करा कुछ ही मिनट्स में उसकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हो जाएगा, तो इसे हम कहते हैं hyper acute transplant rejection. Okay, and the last cellular dysfunction. अगर एंटीबॉडी एंटीजन से इंटरेक्ट करती है तो सेलुलर डिस्ट्रक्शन डिसफंक्शन कैसे होता है? This occurs due to the binding of antibodies to the cell surface receptors. देखिए यहाँ हमने क्या बात करी थी, एंटीबॉडी किससे बाइंड होती है, सेल सरफेस पे जो भी एंटीजन प्रेजेंट है। यहाँ एंटीबॉडीज जो है सेल के सरफेस के रिसेप्टर से बाउंड करती है। अगर मैं आपको एक क्लासिक एग्जांपल दूं इसका, तो हम ग्रेव्स डिजीज में देखते हैं क्या होता है, थायराइड ग्लैंड पे टीएसएच रिसेप्टर प्रेजेंट है, जो कि टी अगर स्टिमुलेट होता है तो टीएसएच का प्रोडक्शन होता है। बट यहाँ क्या हो जाता है, जो टीएस रिसेप्टर्स होते हैं ना, उनकी एंटीबॉडीज़ की वजह से उनका डिस्ट्रक्शन हो जाता है या डाउन रेगुलेशन हो जाता है। तो अब क्या होगा, ग्रेव्स डिजीज हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो रहा है, binding of antibodies to the cell surface receptor leads to abnormal blockage of receptor. वो रिसेप्टर जिस रिसेप्टर से एंटीबॉडी बाइंड हुई है उस रिसेप्टर का ब्लॉकेज हो जाएगा या activation of downstream process. Downstream process यानी कि अब जिस तरीके से वहाँ पे वो वर्क कर पा रहा था और वो वर्क रिसेप्टर नहीं कर पाएगा। जैसे कि देखिए माइस्थीनिया ग्रेविस में हमें देखने को मिलता है। माइस्थीनिया ग्रेविस में क्या होता है, एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर्स जो है उनका ब्लॉकेज हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि there is a formation of antibodies against acetylcholine receptors occurs. Normally देखिए ना, जो निकोटिनिक रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं एनएमजे जंक्शन पे, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे, वो एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं, वहाँ एसिटाइल कोलिन आता है, नॉर्मल फंक्शन होता है, बट अब एसिटाइल रिसेप्टर्स जो है वो ब्लॉक हो जाएंगे तो उसकी वजह से जो कोई भी वहाँ पे फंक्शन हो ही नहीं पाएगा। तो हम उस डिसऑर्डर को क्या बोलते हैं, माइस्थेनिया ग्रेविस। माइस्थेनिया ग्रेविस में antibodies is form against the acetylcholine receptor. Graves disease का मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि टीएसएच रिसेप्टर के अगेंस्ट एंटीबॉडीज फॉर्म हो गई तो टीएसएच रिसेप्टर ब्लॉक हो गए। And the last pemphigus vulgaris. Pemphigus vulgaris में क्या होता है, एपिडर्मिस, आपकी जो एपिडर्मल लेयर है उसमें डेस्मोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। तो अब इस डिजीज में जो डेस्मोसोम्स है उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज फॉर्म हो गए। So antibodies forms against desmosomes in the epidermis. Guys मुझे पता है कि हमने यहाँ पे जितनी भी डिजीजेस देखी है बहुत ही जल्दी में देखी है। क्यों देखी? क्योंकि हम जब इसको सिस्टमिक में पढ़ेंगे तो हम इसको डिटेल में देखने वाले हैं। सिर्फ हमें यहाँ पर कि इन्फ्लेमेशन में कौन सा हमें डिसऑर्डर्स दिखेंगे, सेलुलर डिसफंक्शन में कौन से डिसऑर्डर दिखेंगे और सेलुलर डिस्ट्रक्शन में कौन से डिसऑर्डर दिखेंगे, बस वही देखना था। हमने अब टाइप सेकेंड Hypersensitivity को समझ लिया है। इसमें हमने एंटीजन एंटीबॉडी के इंटरेक्शन से सेल में होने वाले डिस्ट्रक्शन, इन्फ्लेमेशन और डिसरेगुलेशन को समझ लिया। अब हम मूव करेंगे टाइप थर्ड Hypersensitivity के लिए। टाइप थर्ड Hypersensitivity में हमें क्या देखने को मिलता है? हमें देखने को मिलता है हमारी बॉडी में एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो चुका है। पिछले वाले में हमने क्या देखा था टाइप टू में? हमने देखा था यहाँ पे कि सिर्फ एंटीजन एंटीबॉडी का इंटरेक्शन हो रहा है जिसकी वजह से यहाँ ये चीजें हो रही है। अब क्या हो रहा है टाइप थर्ड में? एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो गए। अब ये जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म हुए हैं ये कब हुए हैं? टाइप टू Hypersensitivity रिएक्शन के बाद एंटीबॉडीज, जब हमने देखा था ना यहाँ पे इंटरेक्शन हुआ, एंटीबॉडीज प्रोड्यूस हुई, तो एंटीबॉडी प्रोडक्शन के एक से दो वीक बाद हमें इस इस तरीके के कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन दिखेंगे। So after antibody production, that is one to two weeks later, we can see antigen antibody complexes already formed in our blood. Okay, so एक से दो हफ्ते बाद ऑलरेडी हमारी ब्लड में, प्लाज्मा में एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्सेस दिखेंगे हमें। अब ये कॉम्प्लेक्सेस क्या करेंगे? इन कॉम्प्लेक्सेस का काम है ये कॉम्प्लीमेंट सिस्टम को एक्टिवेट करेंगे। वापस लेके आया हूँ वही कॉम्प्लीमेंट सिस्टम वाला पेज। ये हमने कॉम्प्लीमेंट सिस्टम को समझा था कैसे कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेट होते हैं और बैक्टीरियल और एंटीजन्स का डिस्ट्रक्शन करते हैं। वही कॉम्प्लीमेंट्स का ये एक्टिवेशन करेंगे उस सिस्टम का। और अगर हमें पता है इस सिस्टम का एक्टिवेशन होगा तो जिस साइट पर, जिस टिश्यू पर, जिस सेल पर वो प्रेजेंट है वहाँ पर उनका डिस्ट्रक्शन डैमेज हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम इस टाइप थर्ड Hypersensitivity में ये एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्सेस कहाँ फॉर्म होते हैं और क्या-क्या सिकनेस कॉज करते हैं, देखें। इसको मेनली हम दो तरीके से देखेंगे, सीरम सिकनेस यानी कि प्लाज्मा के रिलेटेड कुछ सिकनेस आ रही है बॉडी में, और सेकंड हम देखेंगे आर्थरस रिएक्शन। तो हमें सबसे पहले समझना है सीरम सिकनेस। सीरम सिकनेस में आपको नेम से समझ आ रहा है कि जो एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्सेस है ये प्लाज्मा में प्रेजेंट है और प्लाज्मा की वजह से ये पूरी बॉडी में ट्रेवल कर रहे हैं और ये ऑर्गन सिस्टम पे जाकर जहाँ पे ऑर्गन्स प्रेजेंट है वहाँ जाके इनका डिपोजिशन हो जाएगा। So antibody, antigen antibody complexes form immune complexes in the plasma causes systemic disease. जहाँ जहाँ ये कॉम्प्लेक्सेस ट्रेवल करेंगे प्लाज्मा के थ्रू और जहाँ भी सिस्टम्स लाइक हमारे ऑर्गन सिस्टम पे पास जाएंगे वहाँ इनका डिपोजिशन हो जाएगा, तो ये सिस्टमिक डिजीज कॉज करेंगे। It deposits in the various tissues like skin, kidney, joints. अगर ये स्किन में डिपॉजिट हो गए इस तरीके के कॉम्प्लेक्सेस तो स्किन में हमें रैशेस देखने को मिलेगा। किडनी में अगर इनका डिपोजिशन हो जाएगा तो ऑब्वियसली बात है कि किडनी में हम जो भी फंक्शन देखते थे कहाँ से, मतलब लाइक किडनी का फंक्शन क्या है, कंसंट्रेशन ऑफ द यूरिन कहाँ पर होता है, ग्लोमेरुलर मेम्ब्रेन पे, वहाँ पे ही फिल्ट्रेशन होता है। तो हमें अगर ये आईजी कॉम्प्लेक्सेस उस फिल्ट्रेशन को अफेक्ट करेंगे तो हमें एक्यूट ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस देखने को मिलेगा। जॉइंट्स में अगर इन कॉम्प्लेक्सेस का डिपोजिशन होता है तो हमें अर्थरेल्जिस देखने को मिलेगा। ठीक है, अब इन डिपो टिश्यूज में इम्यून कॉम्प्लेक्सेस का डिपोजिशन हो गया। ये इम्यून वहाँ पे इम्यून कॉम्प्लेक्सेस इन साइट्स पे जाके डिपॉजिट होने के बाद इम्यून रिस्पॉन्स को ट्रिगर करते हैं। इम्यून रिस्पॉन्स को ट्रिगर करने का मतलब क्या है? कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेशन और activation of the macrophages and neutrophils through FC receptors. देखिए, मैक्रोफेजेस न्यूट्रोफिल्स अगर एक्टिवेट होंगे तो हमें पता है उस साइट पर आके वो इन्फ्लेमेशन कॉज करेंगे और फाइनली टिश्यू डैमेज हो जाएगा। तो हमें अभी तक ये समझ आ रहा है कि एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन जो हमने यहाँ देखा था वो हुआ, उसके एक से दो वीक लेटर हमें कॉम्प्लेक्सेस फॉर्म हुए। कॉम्प्लेक्सेस अगर प्लाज्मा में ट्रेवल कर रहे हैं, किसी भी ऑर्गन तक जाते हैं तो वहाँ डिपॉजिट होते हैं। डिपॉजिट होने के बाद वो वहाँ का इम्यून रिस्पॉन्स ट्रिगर करते हैं। हम Hypersensitivity देख रहे हैं ना, मतलब हमारा जो नॉर्मल इम्यून रिस्पॉन्स है वो ट्रिगर ऑब्वियसली होगा। Complement system activation, macrophages, neutrophils का एक्टिवेशन होगा और फाइनली हमें इन्फ्लेमेशन और टिश्यू डैमेज होता हुआ दिखेगा। ठीक है, इन पेशेंट्स में और भी सिम्टम्स दिखेंगे। चलिए और क्या क्या सिम्टम्स दिखेंगे इन पेशेंट में देख लेते हैं। और, और हमें इन पेशेंट में fever, diffuse lymphadenopathy, urticaria, arthralgia, palpable purpura. Palpable purpura यानी कि जो परप्यूराज होते हैं वो थ्री एम के ज़्यादा के होते हैं तो हमें पाल्पेट हो सकते हैं। प्रोटीन यूरिया, ऑब्वियसली प्रोटीन की डिफिशियंसी हो जाएगी क्योंकि ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस हो गया है। अब मेम्ब्रेन प्रोटीन को बॉडी के, बॉडी से एक्सक्रीट होने से रोक नहीं पाएगी, बॉडी से एक्सक्रीट हो जाएंगे। Low serum C three C four level, क्यों? क्योंकि हमने देखा था ना यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेशन हो रहा है और कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेशन हो रहा है यानी कि C three C four use हो जाएंगे, तो इन पेशेंट में हमें सीरम में C three C four level कम दिखेगा एंड एलिवेटेड सेडिमेंटेशन रेट दिखेगा हमें इन पेशेंट्स में।
ये बात होगी सिम्टम्स की, क्या क्या सिम्टम्स दिखे मैंने आपके सामने यहाँ पे लिख दिए। ओके, अब हम इसके कॉजेस की बात करना चाहेंगे, क्यों टाइप थर्ड Hypersensitivity हो रहा है, क्यों एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्सेस फॉर्म हो रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर कॉजेस मेंशन करे हैं। ये कॉजेस जहाँ भी हमें दिखेंगे उस पेशेंट्स में हमें एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्सेस फॉर्म होते हुए दिखेंगे। ठीक है, देखिए ड्रग्स में एक्ट एज अ हैप्टेन। अब हैप्टेन क्या होता है, ये एक मॉलिक्यूल होता है जो ड्रग्स में प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से ड्रग्स की इफिकेसी बढ़ती है, और अगर ये ड्रग में प्रेजेंट है तो हमारी बॉडी में ड्रग्स के अगेंस्ट एंटीबॉडीज भी फॉर्म हो सकते हैं। देखिए जैसे कि पेनिसिलिन, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज जैसे कि रिटुजुमैब, इनमें हैप्टेन ऑलरेडी प्रेजेंट है और ये हैप्टेन की तरह एक्ट भी कर सकती है ये ड्रग्स। तो ये जब भी लाइक ये ड्रग पेनिसिलिन या मोनोक्लोनल ऑलरेडी एंटीबॉडीज ये हमारी बॉडी में एंटर करेगी तो ये हमारी बॉडी में एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्सेस फॉर्म कर देगी। ठीक है, सेकंड हम क्या देखते हैं, इन्फेक्शन। अगर हमारी बॉडी में हेपेटाइटिस बी का इन्फेक्शन होता है तो हेपेटाइटिस बी के इन्फेक्शन में हमें क्या डिजीज देखने को मिलती है, पॉलीआर्थराइटिस नोडोसा। पॉलीआर्थराइटिस नोडोसा में क्या होगा, इम्यून कॉम्प्लेक्सेस जो होंगे वो फॉर्म होंगे, और वो इम्यून कॉम्प्लेक्सेस क्यों फॉर्म हुए, क्योंकि hepatitis B hep B antigen वहाँ पे प्रेजेंट है जो कि एंटीबॉडी से बाइंड हुआ, इम्यून कॉम्प्लेक्सेस फॉर्म करा और वहाँ पे वो कॉम्प्लेक्सेस फॉर्म होके वहाँ का एक्टिव, कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एक्टिवेट कर देंगे और फाइनली हमें पॉलीआर्थराइटिस नोडोसा में ये देखने को मिलेगा। ठीक है, post streptococcal glomerulonephritis, after the infection of streptococcus bacteria हमें उसके एक से दो हफ्ते बाद इस बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के बाद हमें इस टाइप का ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस देखने को मिलता है। सिंपल है, ये हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज प्रोड्यूस हुए हैं इस बैक्टीरिया के एंटीजन के अगेंस्ट और वो एंटीबॉडी एंटीजन का कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो गया, जिसकी वजह से हमारी ये जो किडनी की ग्लोमेरुलर मेम्ब्रेन है वो अफेक्ट हो गई, ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस हो गया। Finally S L E, systemic lupus erythematosus, इसमें एंटी डीएनए एंटीबॉडीज फॉर्म हो जाएगी जो कि वही एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्सेस फॉर्म करके डिपॉजिट हो जाएगी। तो हमने टाइप थ्री Hypersensitivity में सीरम सिकनेस को समझ लिया है। अब हम समझेंगे आर्थरस रिएक्शन। चलिए समझते हैं आर्थरस रिएक्शन, वो भी यहाँ पे मैंने अच्छे से मेंशन करके रखी है आपके लिए। गाइज मैंने जितने भी पॉइंट्स मेंशन करे ना बहुत ही हाई यील्ड पॉइंट्स है, तो इसको अच्छे से समझिएगा। देखिए आर्थरस रिएक्शन में क्या हो रहा है, हमने इसके पहले सीरम सिकनेस देखा जहाँ पे हमने देखा कि प्लाज्मा में इम्यून कॉम्प्लेक्सेस मूव कर रहे हैं और जीसस सिस्टम पर जाएँगे, वहाँ जाके वो इस, आ, वहाँ पे जाके वो कॉम्प्लेक्स एक्टिवेशन करवाएँगे क्योंकि वहाँ पे वो डिजीज कॉज कर सकते हैं। बट यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर local sub acute immune complex mediated hypersensitivity reaction देखने को मिलती है, यानी कि एक लोकल साइट पे हमें Hypersensitivity देखने को मिलेगी, एक लोकल साइट पे इम्यून कॉम्प्लेक्सेस का डिपोजिशन हो रहा है।
अब ये ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि देखिए, it is a local subacute immune complex mediated hypersensitivity reaction, usually occurs in the skin after giving intradermal injection to the pre-sensitized individual. अभी pre-sensitized individuals क्या होते हैं? ऐसे इंडिविजुअल्स जिनकी बॉडी में पहले से एक्सपोजर हो चुका है इस एंटीजन का और आईजीजी एंटीबॉडीज फॉर्म हो चुके हैं। यानी कि अगर इन पेशेंट्स में हम इंट्राडर्मल इंजेक्शन देते हैं, ओके, कोई भी एंटीजन का, तो हमें इस टाइप की Hypersensitivity देखने को मिलेगी। क्यों मिलेगी? क्योंकि देखो प्री सेंसिटाइज इंडिविजुअल यानी कि आईजीजी एंटीबॉडी प्रेजेंट है, वो इसके एंटीजन जो भी हम इंट्राडर्मल इंजेक्शन के थ्रू देंगे उसे इंटरेक्ट करेगी और उस लोकल साइट पे, उसी स्किन के साइट पर उसका डिपोजिशन हो जाएगा, ठीक है। और अगर डिपोजिशन होगा तो वहाँ पे ईडीमा हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। Local immune complexes form after four to ten hours of injection. आप किसी पेशेंट में अगर ये आर्थस रिएक्शन इंजेक्शन के, इंट्राडर्मल इंजेक्शन के थ्रू देखना चाह रहे हैं तो आपको हाथों हाथ कुछ मिनट्स या आवर्स में नहीं मिलेगा रिजल्ट, आपको वेट करना होगा। Four to ten hours after the injection हमें इम्यून कॉम्प्लेक्सेस का डिपोजिशन दिखता है। ऐसा क्यों? देखिए, आपने कोई भी एंटीजन इंजेक्ट करा उस साइट पर, वहाँ पर आईजीजी प्रेजेंट है, और कई बार अगर आईजीजी प्रेजेंट नहीं है तो वो फॉर्म होंगे, तो उसमें वक्त लगेगा। जब भी वो फॉर्म हो जाएंगे उन दोनों के बीच में इंटरेक्शन होगा एंटीजन और आईजीजी एंटीबॉडी के बीच में, और ये कॉम्प्लेक्सेस फॉर्म होके यहाँ डिपॉजिट हो जाएंगे। डिपॉजिट होने पर हमें पेशेंट में फिर क्या दिखेगा? पेशेंट में हमें ईडीमा दिखेगा, फाइब्रिनॉइड नेक्रोसिस दिखेगा और ऑब्वियसली कॉम्प्लीमेंट सिस्टम का एक्टिवेशन दिखेगा। आप देखिए जहां भी एंटीबॉडी एंटीजन इंटरेक्शन होगा तो वो फाइनली कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेशन तो वहां दिखेगा ही, ठीक है। So what is the causes of Arthus reaction? अगर किसी पेशेंट में skin injection of tetanus, insulin, diphtheria, hepatitis B vaccine दी तो उनमें आर्थस रिएक्शन देखने को मिलेगी। ये नॉर्मल वैक्सीनेशन है गाइस, देखिए ध्यान से। इंसुलिन जो डायबिटीज के पेशेंट है वो डेली रूटीन में ले रहे हैं, तो इनिशियली उनकी बॉडी में हमें आर्थस रिएक्शन देंगे। जहाँ जिस भी साइट पे उन्होंने वैक्सीन का इंजेक्शन लिया है उस साइट पर ये रिएक्शन देखने को मिलेगी, वहाँ पे इम्यून कॉम्प्लेक्स का डिपोजिशन हो जाएगा। आपने देखा होगा अभी रिसेंटली भी जो कोविड की वैक्सीन लगा रहे हैं तो कुछ पीपल में जो एलर्जेंट है, लाइक उनको एलर्जी जल्दी हो जाती है, तो उनमें आपको inject after the injection of the Covid vaccine और आफ्टर फोर टू टेन आवर्स आपको ईडीमा देखने को मिलेगा। ईडीमा क्यों हो रहा है? इसी वजह से थोड़ा सा बहुत उनकी, जिस लाइक जिस साइड पर उन्हें इंजेक्शन लगा है कोविड वैक्सीन का, उस साइड पर उन्हें पेन भी हो रहा है। वो सब क्या है? वो Hypersensitivity रिएक्शन का एक पार्ट है। हम नहीं कह सकते कि आर्थस रिएक्शन वहाँ कंप्लीटली डेवलप हो गई, बट ये इसका एक छोटा सा पार्ट है वहाँ पर, ठीक है।
अब देखना चाहेंगे हम Hypersensitivity न्यूमोनाइटिस। अब इसका मतलब क्या है गाइस, फार्मर्स लंग्स के नाम से हम इसको कहते हैं। इसमें क्या होता है, hypersensitive reaction to the environmental antigens. Like farmers जो है डेली रूटीन में बेचारे बहुत ही ज़्यादा पोलन ग्रेन्स या कह सकते हैं एनवायरमेंटल एंटीजन से उनका इंटरेक्शन होता है, तो उनके कॉमनली उनमें ये डिजीज देखने जा-, देखी जाती है, Hypersensitivity न्यूमोनाइटिस। एंड फाइनली अब हम इनका डायग्नोसिस देखेंगे। हमें किसी पेशेंट में डायग्नोज करना है कि उसकी बॉडी में आर्थस रिएक्शन हुई या नहीं हुई, तो हम देखेंगे इम्यूनोफ्लोरेसेंट स्टेनिंग के थ्रू। इसमें क्या होता है, अगर एंटीबॉडीज बनी है किसी पेशेंट में और कॉम्प्लीमेंट सिस्टम भी अगर एक्टिवेट हुआ है तो हमें उसकी वेसल वॉल में ये स्टेनिंग की वजह से पता चल जाएगा। So immunofluorescent staining is done to detect antibodies and complements in the vessel wall. मैं आपको समराइज करना चाहता हूँ, हमने आर्थस रिएक्शन देख लिया है। इसमें हमें लोकली जहाँ पर भी एंटीजन का इंटरेक्शन हुआ है एंटीबॉडी के साथ, वहाँ पे इम्यून कॉम्प्लेक्स का डिपोजिशन दिखेगा। कैरेक्टराइज्ड बाय इडीमा, फाइब्रोनेक्रोसिस और कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेशन। आप याद रखिएगा आर्थस रिएक्शन और सीरम सिकनेस से कंफ्यूज मत होइएगा। सीरम सिकनेस में हमें इतने सारे सिम्टम्स देखने को मिले थे, बट आर्थस रिएक्शन में ओनली हमें ये तीन सिम्टम्स देखने को मिल रहा है, ट्राइड देखने को मिल रहा है। ओके, अब हम मूव करेंगे टाइप फोर Hypersensitivity की तरफ। टाइप फोर Hypersensitivity पिछली type one, type two, type three hypersensitivity से बहुत अलग है। क्यों अलग है ये? क्योंकि इसमें एंटीबॉडीज का कोई भी इंटरेक्शन नहीं हो रहा है एंटीजन के साथ। हमने जितनी भी Hypersensitivity अभी तक समझी, type one, type two, type three, सभी में हमने देखा कि एंटीबॉडी का इंटरेक्शन हो रहा है, बट टाइप फोर Hypersensitivity में there is no antibody form, so it is different from type one, type two, type three type of hypersensitivity. ठीक है, तो इसमें एंटीबॉडी का अगर प्रोडक्शन नहीं हो रहा तो ये किस टाइप की hypersensitivity? It is a cell mediated reaction. Cell mediated reaction पढ़ते से आपको समझ आ गया कि यहाँ पर टी सेल का फंक्शन आएगा। ओके, और टी फेशियल सेल जब भी फंक्शन करते हैं वो थोड़ा सा टाइम लेते हैं, वक्त लेते हैं, तो इसलिए हम इसको it is इसको हम आ, कहते हैं it is a type of delayed type hypersensitivity. So it is also called as delayed type hypersensitivity. Okay, अब टी सेल समझिए, सेल मीडिएटेड रिएक्शन कैसे? There are two mechanism each involving T cells. क्या mechanism? Direct cell cytotoxicity by C D eight T cells. हम जानते हैं C D eight T cells direct cell kill, kill कर देते हैं वायरस इन्फेक्टेड सेल्स या ट्यूमर सेल्स को। So it is a direct cell cytotoxicity. Second क्या है? C D four T cells. ये हेल्पर टी सेल्स होते हैं, ये इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन को कॉज करेंगे, इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन प्रोड्यूस होगी और वहां पर उस एंटीजन का डिस्ट्रक्शन हो जाएगा। ये दोनों ही प्रोसेस में वक्त लगता है। So it is also called as delayed type hypersensitivity. अब इसके एग्जाम्पल, चलिए कुछ डिजीजेस के नाम बता देता हूँ जहां पर हमें इस टाइप की Hypersensitivity देखने को मिलेगी। कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस। कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस में क्या होता है, पॉइजन आईवी या निकल एलर्जी किसी पेशेंट को हुई, या किसी पेशेंट के स्किन सेल पे ऑयल का अटैचमेंट हुआ, तो उसकी बॉडी में ये जो डायरेक्ट किलिंग, जो C D eight T cells होते हैं जो डायरेक्ट किल कर देते हैं वायरस इन्फेक्टेड या ट्यूमर सेल्स किसी को भी, वो एक्टिवेट हो जाएंगे। और जिस साइड पर, जिस स्किन सेल पे ऑयल का अटैचमेंट हुआ, पॉइजन आईवी का अटैचमेंट हुआ, निकल सेल का एलर्जी, निकल की वजह से एलर्जी हुई, उस साइड पे अटैक करके स्किन सेल्स को भी डैमेज कर देंगे हमारी बॉडी के, जिसकी वजह से उस साइड पर हमें इरिथमा देखने को मिलेगा, ईचिंग देखने को मिलेगा। और ये सब कब होगा? लगभग 12 to 48 hours of injury. Injury हुई, उसके forty eight, 12 to 48 hours बाद हमें इरिथमा और ईचिंग फाइनली देखने को मिलेगी अगर किसी पेशेंट को ट्रीटमेंट नहीं मिला तो। ठीक है, ये हो गया कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस। मल्टीपल स्क्लेरोसिस, वही माइलिन बेसिक प्रोटीन यहाँ पे रहता है, जिसकी वजह से Hypersensitivity हमें देखने को मिलेगी। और क्या है एग्जाम्पल इसके? Immune response to many pathogens like mycobacteria fungi. ये अगर हमारी बॉडी में इंटर होंगे, ऑब्वियसली बात है कि T cells, C D four T cells activate होंगे, इनकी किलिंग कर देंगे। Okay, graft versus host disease, इसमें क्या है? ट्रांसप्लांट रिजेक्शन एक्यूट, वो भी एक्यूट वाला जो हम ट्रांसप्लांटेशन करते हैं, हार्ट ट्रांसप्लांटेशन। हमने इसको, हमने टाइप टू Hypersensitivity में भी एक हाइपर एक्यूट ट्रांसप्लांट रिजेक्शन देखा था, बट गाइस ये यहाँ जो टाइप टू Hypersensitivity में ट्रांसप्लांट रिजेक्शन है ये हाइपर एक्यूट है, कुछ मिनट्स में ही ट्रांसप्लांट रिजेक्शन हो जाएगा। और जो हम यहाँ पे टाइप फोर देख रहे हैं, हमने पहली बात करें ये डिलेड है, बहुत टाइम लेता है, तो यहाँ पे जो ट्रांसप्लांट रिजेक्शन हो रहा है ये एक्यूट टाइप का, मतलब it takes time to reject any organ, okay, which is already transplant. Okay, so अब हम आगे बढ़ते हैं, ये एग्जांपल्स हमने देख लिए, अब हम टेस्ट समझेंगे कौन से टेस्ट है जिसकी वजह से हम टाइप फोर Hypersensitivity को डिटेक्ट कर सकते हैं। There is a PDT test for TB infection. अगर जो ट्यूबरक्लोसिस के पेशेंट है उनमें हम पीडीटी टेस्ट करते हैं, ठीक है। कॉन्टेक्ट डर्मेटाइटिस जो हमने यहाँ पढ़ा था, इन पेशेंट में हमने देखा पॉइजन आईवी जो कि स्किन सेल्स पर अटैच होता है और स्किन सेल की क्लीन हो जाती है फाइनली, उसको हमने डिटेक्ट करना है किसी पेशेंट में, तो हम पैच टेस्ट करते हैं। सिंपल पैच टेस्ट होगा for contact dermatitis. And for T cell immune function, अगर हमें किसी पेशेंट में टी सेल Immunity जज करनी है तो हम उसमें कैंडिडा स्किन टेस्ट करते हैं, जिसकी वजह से हमें T cell immune functions immunity पता चलती है उस पेशेंट में। और यहाँ पर मैंने एक निमोनिक लिखा है फोर टी, लाइक हमने जितनी भी ये Hypersensitivity Type 4 देखा, टाइप फोर में हमने टी टी के क्या क्या देखे, देखो हमने यहाँ पे टी सेल देखा, टी सेल यहाँ पे मैकेनिज्म हो रहा है। ट्रांसप्लांट रिजेक्शन देखिए ना, यहाँ पे ग्राफ्ट वर्सेस होस्ट डिजीज मैंने बताया, ट्रांसप्लांट रिजेक्शन होता है कुछ ही मिनट्स में। ओके, टीबी स्किन टेस्ट, ये हमने देखा ना, टीबी इन्फेक्शन में हम ये पीडीडी टेस्ट करके पता कर सकते हैं। एंड टचिंग, टचिंग यानी कि कॉन्टेक्ट डर्मेटाइटिस का भी टेस्ट हम इसमें परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये जस्ट निमोनिक है आपके याद करने के लिए। तो फाइनली हमने टाइप फोर Hypersensitivity के समझ लिया।